So again welcome to our new lecture in which we will talk about navigating in SketchUp. कैसे करते हैं नेविगेशन, कैसे हम यूज़ करते हैं, तो उसके लिए सबसे मेन जो होता है हमारा कीबोर्ड और माउस का कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है। सो, यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जनरली हम अगर कोई भी चीज़ को हमें सेलेक्ट करना है मान लीजिए, तो सेलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमें सुमेले को सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करूँगा कंप्लीट। ये एकदम ऑटो कैड की तरह है, अगर आपने ऑटो कैड को यूज़ किया है तो सेम टू सेम जो है वहाँ पर इंटरफेस को जो है वो लिया गया है, क्योंकि जनरली कोशिश की जाती है कि सारे सॉफ्टवेयर्स जो होते हैं एक फील्ड के अंदर उनको सेम इंटरफेस और सेम लुक दिया जाए ताकि चलाने में ईजी रहे और लोग इसीलिए उसको बाय भी करें क्योंकि उनको यूज़ टू लगे। सो, अगर मुझे यहाँ पर सेलेक्ट करना है, अगेन सेम ऑटो कैड की तरह है कि अगर ग्रीन लाइन बनती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ग्रीन लाइन की जगह डॉटेड लाइन बनती है। ऑटो कैड में ग्रीन लाइन बनती है, इसका मतलब ये होता है कि थोड़ा सा भी पार्ट अगर इसके अंदर टकराएगा इस बॉक्स के अंदर, वो पूरा ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेगा। और अगर हम नॉर्मल लाइन बनाते हैं तो इसमें क्या होता है, जो भी लाइन कंप्लीटली इस बॉक्स के अंदर आना चाहिए तभी वो उसको सेलेक्ट करेगा। एग्जाम्पल समझ लेते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे सुमेले को सेलेक्ट करना है, तो अगर मैं राइट हैंड साइड में बॉक्स बनाऊंगा, इतना बना के अगर मैं छोड़ दूंगा तो ये किसी भी चीज़ को सेलेक्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ये कंप्लीट एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये कंप्लीट एक ऑब्जेक्ट है, तो इसको मुझे सेलेक्ट करने के लिए कंप्लीट बॉक्स के अंदर लाना पड़ेगा। वहीं पर अगर मुझे इसको जल्दी में सेलेक्ट करना है तो मैं क्या करूँगा, लेफ्ट की तरफ बॉक्स बनाऊंगा और हल्का सा भी पार्ट अगर इसका टच हो गया तो ये पूरे कैरेक्टर को एक बार में सेलेक्ट कर लेगा। Same goes with this object also. मान लीजिए कि मुझे इसको सेलेक्ट करना है तो या तो मैं इसे पूरा रेक्टेंगल बनाऊँ ऐसे कंप्लीट राइट हैंड साइड पे, या फिर अगर मान लीजिए मुझे सिर्फ ये वाली लाइन सेलेक्ट करनी है, ये वाली, तो मैं इसको ऐसे बनाऊंगा। तो इसके अंदर, इस बॉक्स के अंदर कंप्लीट लाइन कौन सी आ रही है, बस ये एक अकेली ये वाली लाइन आ रही है, कंप्लीट लाइन, तो ये इस अकेले को सेलेक्ट करेगा। अगर मेरे को चाहिए कि मैं इसके अंदर दो तीन लाइंस और लाऊं तो मेरे को यहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब इसके अंदर दो लाइंस आ रही हैं, एक ये इस ट्रायंगल की लाइन आ रही है और एक ये वाली लाइन आ रही है, ये देखिए, तो ये इन दोनों लाइन को सेलेक्ट करेगा। वहीं पर अगर मुझे चाहिए कि मैं थोड़ा सा भी लाई करे और वो पूरा सेलेक्ट कर ले, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, ये ऐसे सेलेक्ट करूँगा, ये कंप्लीट सेलेक्ट हो जाएगा। सो, बहुत ही सिंपल है, ऑटो कैड की तरह है सिलेक्शन टूल जो है। उसके बाद जूम इन जूम आउट करते हैं हम माउस के व्हील से। माउस के व्हील को अप करेंगे तो आप अंदर जूम होते जाएंगे, जूम इन होते जाएंगे, और माउस के व्हील को अगर अपने तरफ घुमाएंगे तो आप माउस आउट होते जाएंगे, व्हील आउट होते जाएंगे, मतलब कि जूम आउट होते जाएंगे। सो ये बहुत ही सिंपल है। उसके बाद रोटेट करना है तो आप माउस का मिडिल क्लिक करेंगे, क्लिक करना है आपको, माउस का जो मिड व्हील होता है उसको क्लिक करना है, और उसके बाद आप इसको घुमाएंगे तो ये आपका ऑर्बिट जो है वो टर्न होगा, आपका कैमरा ऑर्बिट के साथ टर्न होगा। तो ये चीज़ है। अब इसमें एक और चीज़ है, अगर मान लीजिए कि मुझे किसी एक को पिवट पॉइंट बनाना है। पिवट क्या होता है? पिवट होता है कि उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को सेंटर बनाना, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि मैं इसको रोटेट करता हूँ तो ये मिड से रोटेट हो रहा है, इस पूरे स्क्रीन के मिड से रोटेट हो रहा है ऑर्बिट जो है माउस के मिड से। लेकिन अगर मैं इस सुमेले को क्लिक कर दूं और उसके बाद मैं रोटेट करूं तो आप देखेंगे कि उस पर फोकस होते हुए रोटेट हो रहा है, तो मतलब आप जिस पे भी सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग होगा। मान लीजिए मैं इस लाइन को सेलेक्ट करता हूँ और अब रोटेट करता हूँ तो आप यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ देखेंगे। तो ये बहुत ही सिंपल है। अब मान लीजिए कि मैं इसको यहाँ से रोटेट करता हूँ तो आप देखेंगे कि उस एंगल से, मतलब जिसको आपने सेलेक्ट किया है ना उसको वो ऑर्बिट का पिवट पॉइंट बना देगा और उसके बाद वो सेलेक्ट करेगा। नेक्स्ट, अब आपने देख लिया जूम इन जूम आउट भी देख लिया और आपने रोटेट करना भी देख लिया कि कैसे हम ऑर्बिट को रोटेट करते हैं। बाकी ये सारे टूल्स आपको ऊपर भी दिख जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि आपका ऑर्बिट हो गया तो अगेन आप ऑर्बिट सेलेक्ट करेंगे, वही सेम चीज़। उसके बाद जूम इन जूम आउट हो गया आपका, तो आप इससे जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। माउस को नीचे ट्रैक करेंगे तो ये जूम आउट होगा, ऊपर ट्रैक करेंगे तो ये जूम इन होगा। अब इसमें इशू जो होता है वो ये है कि इसमें सेंटर से जूम इन जूम आउट होता है। आप कहीं पर भी क्लिक कर लीजिए लेकिन ये सेंटर से ही जूम इन जूम आउट होगा, इसलिए हम लोग माउस के व्हील से काम चलाते हैं। थर्ड थिंग, अगर मान लीजिए हमें ये पेन टूल यूज़ करना है, पेन टूल मतलब ऐसे, सो अगर आपको ये टूल यूज़ करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपके माउस का जो व्हील है, मिडिल व्हील जो है उसको क्लिक करना होगा और प्लस शिफ्ट दबाना होगा। मतलब कि आपको शिफ्ट दबा के ये काम करना होगा। पहले आप शिफ्ट दबा लीजिए, उसके बाद माउस के मिडिल क्लिक को क्लिक करेंगे तो आप ये ऐसे पेन को यूज़ कर पाएंगे। और जैसे ही आप छोड़ देंगे ये ऑर्बिट की तरह यूज़ होने लग जाएगा। जैसे ही आप शिफ्ट को छोड़ देंगे तो वही माउस का जो मिडिल व्हील है जिसको आपने क्लिक कर रखा है वो ऑर्बिट की तरह काम करेगा। जब शिफ्ट दबा देंगे तो वो आपका पेन की तरह काम करेगा। सो ये बेसिक है। I hope so कि आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से काम होता है और किस तरीके से करते हैं। सो यही था हमारा navigating टूल में। I hope so कि आपको ये लेक्चर भी कम्प्लीटली समझ में आया होगा।
तो I hope so आप लोग ये basics of sketchup जो है वो एंजॉय कर रहे होंगे। And trust me, basics of SketchUp तो आप लोग सीख लीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट, लेकिन मैं आप लोग से रिकमेंड करूंगा कि आप लोग हमारे इसके प्रो वर्जन की तरफ ज़रूर से जाइए। प्रो वर्जन के बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। देखिए basics of sketchup तो आप सीख ही जाएंगे हमसे, क्योंकि हम आपको उसको बहुत इन डेप्थ और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, टू बी वेरी ऑनेस्ट। लेकिन हम यहाँ पर साथ साथ चाहते हैं कि Real Project में हमने कैसे काम किया। मैं मेरे ही Real Project लूँगा जहाँ पे हम एक रो हाउसिंग लेंगे, पूरे एक लैंडस्केप को लेते हुए, कॉन्टूर साइट को लेते हुए, वो सब चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। तो Real Project पे कैसे वर्क किया जाता है वो चीज़ सिखाई गई है। साथ ही साथ हम PLUGINS कौन से बेस्ट होते हैं architects के लिए और डिज़ाइनर्स के लिए वो भी बताया गया है। तो 10 Best Plugins आप लोग को वहाँ पर बताया गया है कि कौन सा और कौन सा पेड वाला प्लगइन जो है वो हमारे लिए यूजफुल रहता है। कोई एक पेड प्लगइन अगर आपको खरीदना हो तो कौन सा खरीदना चाहिए वो भी मैंने आपको प्रो वर्जन में सिखाया है। प्लस एआई टूल से कैसे रेंडर निकलवाते हैं और कैसे एक मिनट के अंदर 100 एलिवेशंस डिजाइन करवाते हैं, या फिर आपने ऑलरेडी कोई मॉडल बना रखा है उसको कैसे रेंडर करवाते हैं, वो सब चीज़ें एआई टूल की हेल्प से कैसे बनाई जाती है। उसके ऊपर जितने भी एडवांस आउटपुट होते हैं, एक्सटीरियर्स कैसे डिज़ाइन किया जाता है, वो हर एक चीज़ हमने हमारे प्रो वर्जन में सिखाया है। मास्टरिंग ऑफ sketchup नाम का आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिलेगा। एंड ट्रस्ट मी आपको उस कोर्स की तरफ ज़रूर से जाना चाहिए। तो फ्री कोर्स पहले आप देख लीजिए, आपको समझ में आता है, आपको लग रहा है कि हाँ आपने ये इंजॉय किया, अभी जो आपने लेक्चर देखा वो आपने इंजॉय किया और आपको ऐसे ही और आगे सीखना है, तो आप ज़रूर से जाइए। 449 में हमने लिस्ट डाउन किया है हमारे कोर्स को, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स के लिए ऑफर चल रहा है 339 रुपीज़ का।
तो आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन लिंक पे क्लिक कीजिए, अगर किस्मत अच्छी रही तो आपको वो ऑफर जो है वो मिल जाएगा 339 का। तो जाइए अभी लिंक पे क्लिक करके देख लीजिए, अगर है तो आप लोग ज़रूर से एनरोल कर लीजिए। लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ है, आप लाइफ टाइम इसको एंजॉय कर सकते हैं, कोई इश्यूज में नहीं होने वाला।